हम Ultrasonic Sound Sensor लगाकर ये Obstacle-Avoiding Vehicle बनाएंगे। ये सॉर्ट ऑफ ऑटोनोमस व्हीकल है क्योंकि based on sensor and a micro controller ये ऑब्स्टिकल देखकर अपने आप रिवर्स होकर मुड़ जाती है और कोलिजन को अवॉइड कर देती है। हम ये Ultrasonic Sound Sensor बेस्ड गाड़ी कैसे बनाएंगे, इसको स्टेप बाय स्टेप समझते हैं। मैंने एक और वीडियो में ये बात समझाई थी कि अगर हमारे को किसी भी व्हीकल को, अ, फॉरवर्ड रिवर्स करना है तो हमें केवल उस, उनकी जो मोटर्स है उनकी पोलैरिटी को फ्लिप करना पड़ता है। तो एक तरफ अगर पोलैरिटी प्लस माइनस एक तरीके से कनेक्टेड होंगे तो गाड़ी आगे जाएगी, अगर हम पोलैरिटी रिवर्स कर देंगे तो जो गाड़ी है वो पीछे आएगी। फिर अगर हमारे को एक गाड़ी को टर्न करना है तो हमारे को अगर हम एक मोटर पे वोल्टेज सप्लाई करेंगे और दूसरी पे नहीं करेंगे, यानी ये मोटर जो है ये चल रही होगी पर ये मोटर स्टिल होगी, तो ये गाड़ी जो है वो इस तरीके से टर्न हो जाएगी। और लाइकवाइज अगर हमें गाड़ी को दूसरी तरफ मोड़ना है तो हम इधर वोल्टेज नहीं सप्लाई करेंगे, इधर सप्लाई करेंगे, तो ये गाड़ी जो है ये दूसरी तरफ टर्न हो जाएगी। और अगर हम एक व्हील को फुल वोल्टेज देंगे, लेट्स से 5 वोल्ट्स, और दूसरे व्हील को 0 वोल्ट के बदले 2 या 3 वोल्ट्स देंगे, यानी कम वोल्टेज देंगे, तो हम गाड़ी कितने एंगल पे मोड़ें इसको भी कंट्रोल कर सकते हैं। गाड़ी की स्पीड फॉरवर्ड, रिवर्स या टर्न करते वक्त कितनी हो, ये भी हम कितनी हम वोल्टेज सप्लाई कर रहे हैं इससे कंट्रोल कर सकते हैं। तो जब हम प्रोग्राम लिखेंगे तो हम प्रोग्राम इसी बेसिस पे लिखेंगे। ये जो डीसी मोटर्स हैं इनकी करंट कंजम्पशन काफ़ी हाई है, इसलिए हम इनको डायरेक्टली आर्डुइनो से नहीं कनेक्ट करेंगे। इंस्टेड हम मोटर ड्राइवर बोर्ड जो है इसको यूज़ करेंगे। ये motor driver board right amount of voltage supply करेगा टू द टू मोटर्स, ताकि हम आर्डुइनो से ज़्यादा करंट ना ड्रॉ करें। इस बोर्ड की अपनी एक वोल्टेज सप्लाई है जिसको हम यहाँ इन ग्रीन, अ, जो हमारा ये टर्मिनल है इससे कनेक्ट करेंगे, और फिर हमारी मोटर 1 इधर ट-, कनेक्ट होगी और मोटर 2 इधर कनेक्ट होगी। और इस मोटर ड्राइवर बोर्ड को आर्डुइनो से हम कनेक्ट करेंगे इन पिन्स को यूज़ करते हुए। तो एक्सट्रीम लेफ़्ट की दो पिन्स एक मोटर पे जाएंगी और राइट की दो पिन्स दूसरी मोटर पे जाएंगी, और बीच की जो दो पिन्स हैं वो वोल्टेज सप्लाई होंगी फॉर द आर्डुइनो। और इस गाड़ी को हम इसके अपने बैटरी पैक से कनेक्ट करेंगे जो कि इस मोटर ड्राइवर बोर्ड को भी वोल्टेज सप्लाई करेगा, और जो हम इसमें आर्डुइनो लगाएंगे उसको भी ये हम यहीं से वोल्टेज सप्लाई करेंगे। तो सबसे पहले मैं मोटर ड्राइवर बोर्ड को कनेक्ट कर रहा हूँ।
इसके बाद मैं ये जो पिन्स हैं इनसे जंपर केबल्स लगा रहा हूँ, जिनको हम फिर आर्डुइनो से कनेक्ट करेंगे। फिर मैं ये जंपर केबल्स जो हैं आर्डुइनो से कनेक्ट कर रहा हूँ और मैं जो मोटर की जो हमारी पिन्स हैं इनको मैं पहली मोटर को मैं दे रहा हूँ pin number six and seven में, और दूसरी मोटर की जो पिन्स हैं मैं इनको दे रहा हूँ पिन नंबर एट और नाइन में। अगर हमारी मोटर्स में फॉरवर्ड रिवर्स में प्रॉब्लम आ रही होगी, यानी कि एक जो पहिया है वो एक तरफ जा रहा होगा, दूसरा दूसरी तरफ जा रहा होगा, तो हम इनको फ्लिप कर देंगे। और मैं फिर जो ग्राउंड की पिन है इसको मैं आर्डुइनो के ग्राउंड से कनेक्ट कर रहा हूँ। अभी मैं पावर की पिन नहीं अटैच कर रहा हूँ क्योंकि अभी हम जब प्रोग्राम करेंगे तो हम आर्डुइनो बोर्ड को पावर जो सप्लाई करेंगे वो यूएसबी केबल से आ जाएगी। इसके बाद मैं यहाँ इस व्हीकल में Ultrasonic Sensor ऐड कर रहा हूँ। तो Ultrasonic Sensor में हमारे पास चार पिन होती हैं, वोल्टेज और ग्राउंड इधर साइड में और बीच में ट्रिगर और एको पिन। तो ये हमारे Ultrasound Sensor के जंपर केबल्स हैं, इनको हम बाद में कनेक्ट करेंगे। पहले हम समझते हैं कि Ultrasound Sensor कैसे काम करता है और हम बेसिक जो लॉजिक है वो क्या यूज़ करने वाले हैं इस Obstacle-Avoiding car को बनाने के लिए। नेक्स्ट हम समझते हैं कि ये Ultrasonic Sound Sensor काम कैसे करता है। तो Ultrasonic Sound Sensor में एक तरफ ये ट्रांसमीटर लगा है और एक तरफ ये रिसीवर लगा है, और Ultrasonic Sound Sensor एक साउंड की बीम फेंकता है जो कि ह्यूमन हियरिंग रेंज के से ज़्यादा है, तो इसलिए हमें सुनाई नहीं देती है। और अगर सामने कोई ऑब्स्टिकल नहीं होता तो ये बीम आगे बढ़ती जाती है, पर अगर सामने कोई ऑब्स्टिकल होता है तो ये बीम उस ऑब्स्टिकल से टकरा के फिर ये रिफ्लेक्ट हो जाती है और ये रिफ्लेक्ट होके इस रिसीवर पे आ जाती है। सामने ऑब्स्टिकल है ये तो इस तरीके से पता चल जाता है कि ये अल्ट्रासोनिक साउंड की बीम रिफ्लेक्ट हुई कि नहीं हुई। Ultrasonic Sound Sensor एग्जैक्टली वैसे ही काम करता है जैसे रडार काम करते हैं या जैसे चमगादड़ जिनकी आँखें नहीं होती वो भी देख लेते हैं कि आगे कोई चीज़ है कि नहीं है। तो दूसरी बात है कि सामने ऑब्स्टिकल है, ये तो एक बात है, फिर कि यहाँ से लेके यहाँ तक का डिस्टेंस कितना है, distance between ultrasonic sound sensor and the obstacle ये कितना है। तो ये पता करना बहुत आसान है क्योंकि हमारे को फॉर्मूला पता है कि जो डिस्टेंस है that is speed into time. तो यहाँ पर जो स्पीड है वो स्पीड ऑफ साउंड है जो कि अराउंड 340 मीटर्स पर सेकेंड के करीब होती है।
Ultrasonic Sound Sensor क्या करता है कि जब ये बीम वापस आ रही होती है तो ये कॉन्स्टेंटली ये कैलकुलेट करता रहता है कि टाइम कितना लगा, और जो टाइम है वो यहाँ पे टाइम डिवाइडेड बाय टू हो जाता है, क्योंकि यहाँ जाने में कितना टाइम लगा और वेव को वापस आने में कितना टाइम लगा, ये इसकी वजह से टाइम डबल हो गया है। तो डिस्टेंस कितना है ये नापने के लिए टाइम को दो से डिवाइड करके, टोटल टाइम टेकन को दो से डिवाइड करके इसको स्पीड से मल्टीप्लाई करना है, जो कि स्पीड ऑफ साउंड है। तो ये सिंपल सा फॉर्मूला लगा के ये जो Ultrasonic Sound Sensor ये बता देता है कि सामने ऑब्स्टिकल है कि नहीं है, और है तो वो कितनी दूरी पर है। तो जो हमारा लॉजिक होगा वो ये होगा कि हम प्रोग्राम जो लिखेंगे, हम कहेंगे कि जो दोनों मोटर्स को कॉन्स्टेंटली वोल्टेज सप्लाई करते रहना, तो दोनों जो हैं वो फॉरवर्ड चलती रहेंगी। बट if हमारा, हम कह रहे हैं कि अगर सामने ऑब्स्टिकल आ जाएगा, कि अगर ऑब्स्टिकल होगा तो हम प्रोग्राम क्या लिखेंगे, हम पहले जो पोलैरिटी है उसको फ्लिप कर देंगे, तो हमारी गाड़ी जो है वो लेट्स से वन सेकेंड या कुछ रिवर्स होगी, और उसके बाद हम एक मोटर को वोल्टेज सप्लाई करेंगे, दूसरी मोटर मोटर को नहीं सप्लाई करेंगे। उस वजह से जैसा मैंने समझाया हमारी कार थोड़ा टर्न हो जाएगी। तो बेसिकली अगर हम यहाँ पर कोई ऑब्स्टिकल है, लेट्स से ये डिस्टेंस फाइव सेंटीमीटर्स है, तो हम प्रोग्राम ये लिखेंगे कि if distance is more than five centimetres then keep going forward, but if distance is less than five centimetre, तो ये इफ़ की कंडीशन आ जाएगी। तब हम कहेंगे कि एक सेकेंड के लिए रिवर्स होना और उसके बाद लेफ़्ट या राइट मुड़ना, maybe for let's say another one second. तो एक सेकेंड के लिए रिवर्स, एक सेकेंड के लिए वो लेफ़्ट या राइट मुड़ेगी गाड़ी, और फिर क्या होगा कि ऑब्स्टिकल था तो गाड़ी रिवर्स हुई, थोड़ा सा लेफ़्ट मुड़ी या राइट मुड़ी और फिर आगे चली गई, तो ऑब्स्टिकल अवॉइड हो गया। सो, ये बेसिक हमारा लॉजिक है कि हम Ultrasonic Sensor को यूज़ करते हुए ये सिंपल सा एक प्रोग्राम लिखेंगे, इसकी वजह से हमारी गाड़ी जो है वो एक Obstacle-Avoiding Vehicle बन जाएगी। नेक्स्ट हम टिंकर कैड पर इसका प्रोग्राम लिखना सीखते हैं। तो मैं टिंकर कैड पर एक आर्डुइनो और दो मोटर्स लेकर आ रहा हूँ, जो हमारे पास डीसी मोटर्स हैं, और मैं इनको जैसा मैंने फ़िज़िकल व्हीकल पर किया है, एक मोटर को सिक्स सेवन पिन से और दूसरी मोटर को एट नाइन पिन से जोड़ रहा हूँ।
मैं मोटर का जो नेगेटिव टर्मिनल है उसको ग्राउंड से नहीं जोड़ रहा हूँ, मैं उसको भी एक पिन से जोड़ रहा हूँ, क्योंकि हम चाहते क्या हैं कि हम इस मोटर को प्रोग्रामिंग के थ्रू कंट्रोल करें। तो यहाँ पर जब हम एक जो मोटर का टर्मिनल है इसको हम हाई कर देंगे, जो ये एट पिन से जुड़ा हुआ है, और उसके बाद जो दूसरा है उसको हम लो रखेंगे, यानी कि इसमें वोल्टेज सप्लाई आएगी और फिर ये यहाँ से जब वापस जाएगी तो पिन नंबर नाइन में कोई वोल्टेज नहीं होगी और ये हमारा जो सर्किट है ये कंप्लीट हो जाएगा। तो जब इस तरीके से होगा तो मोटर एक डायरेक्शन पे चलेगी और फिर हम प्रोग्रामिंग के थ्रू जब फ्लिप कर देंगे पोलैरिटी, हम कहेंगे कि पिन नंबर नाइन जो है वो हाई हो गई है, वहाँ से वोल्टेज सप्लाई हो रही है, तो हमारी, हमारा सर्किट फिर से कंप्लीट हो जाएगा क्योंकि हम एट पिन को लो कर देंगे और हमारी जो मोटर है वो अब रिवर्स डायरेक्शन में चलेगी, तो हम गाड़ी को फॉरवर्ड और रिवर्स कर पाएँगे थ्रू कोड। तो हमारी मोटर्स की जो वायरिंग है वो कंप्लीट हो गई है। हम कोड में अब एक बहुत सिंपल कोड लिख रहे हैं। तो यहाँ हम आउटपुट में जाके कह रहे हैं सेट पिन नंबर सिक्स जो हमारी पहली मोटर से कनेक्टेड है, सेट इट टू हाई, और फिर हम डुप्लीकेट करके जो हमारी पहली मोटर की दूसरी टर्मिनल से जो वायर आ रहा है पिन नंबर सेवन पे, हम कह रहे हैं set pin seven to low. तो हमारा ये जो सर्किट है ये कंप्लीट हो जाएगा और हमारी पहली मोटर जो है वो एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में रोटेट करना शुरू कर देगी। फिर हम इसी को डुप्लीकेट करके अब दूसरी मोटर को चला रहे हैं, तो हम यहाँ कह रहे हैं pin number eight and pin number nine. तो अगेन पिन एट हाई होगी, पिन नाइन लो होगी, तो सेकेंड मोटर का सर्किट भी कंप्लीट हो जाएगा। तो अब ये दोनों मोटर्स एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में रोटेट कर रही हैं। फिर मैं कंट्रोल में जाके यहाँ कह रहा हूँ कि एक सेकंड तक इनको इस तरीके से रोटेट करना। फिर मैं ये सब डुप्लीकेट करके कह रहा हूँ कि उसके बाद सब दोनों मोटर्स की पोलैरिटी फ्लिप कर देना, यानी जो पिन हाई थी उसको लो कर देना और जो लो पिन लो थी उसको हाई कर देना। और लाइकवाइज दूसरी मोटर में भी मैं पोलैरिटी फ्लिप कर रहा हूँ। तो ये जो हमने प्रोग्राम लिखा है इससे क्या होगा, दोनों मोटर्स एक सेकंड के लिए एक डायरेक्शन में चलेंगी, फिर एक सेकंड के लिए ये दूसरी डायरेक्शन में चलेंगी। तो हम इसको सिमुलेशन को यहाँ टेस्ट करके देख सकते हैं कि ये हमारी दो मोटर्स हैं, ये थर्टी आर पी एम पे प्लस चल रही है, फिर माइनस थर्टी आर पी एम पे चल रही है, एंड लाइकवाइज ये भी थर्टी आर पी एम प्लस फिर माइनस थर्टी आर पी एम। और ये इतने कम रेवोल्यूशंस पर मिनट पर इसलिए चल रही हैं क्योंकि हमने दोनों मोटर्स को डायरेक्टली आर्डुइनो से कनेक्ट किया है, इसलिए इनको एडिक्वेट करंट जो है वो नहीं मिल रहा है। हमने अपने फिज़िकल व्हीकल में दोनों मोटर्स को मोटर ड्राइवर बोर्ड से कनेक्ट किया है, पर टिंकर कैड में हमारे को मोटर बोर्ड की ज़रूरत नहीं है क्योंकि कोडिंग से उसका कोई लेना देना नहीं है। ऑल्सो टिंकर कैड में ये वीडियो बनाते वक्त मोटर ड्राइवर बोर्ड का हमारे पास ऑप्शन भी नहीं है। तो अब हम नेक्स्ट ये जो कोड है हमारा, हम यहाँ ब्लॉक्स प्लस टेक्स्ट पे जाके इसको कॉपी कर रहे हैं और उसके बाद मैं आर्डुइनो आईडीई में इस प्रोग्राम को पूरा कॉपी कर रहा हूँ। मैं इसे वैलिडेट कर रहा हूँ कि ये हमारा प्रोग्राम जो है ये कंपाइल होके इसमें कोई एरर नहीं आया। तो अब मैं इसको अपने आर्डुइनो में ट्रांसफ़र कर रहा हूँ। तो जो हमारी दोनों मोटर्स हैं वो एक सेकंड के लिए फॉरवर्ड, फिर एक सेकंड के लिए रिवर्स मूव कर रही हैं। तो ये जो हमारा लॉजिक है ये ठीक काम कर रहा है। नेक्स्ट हम एक Ultrasonic Sensor जो है उसको यहाँ कनेक्ट करके हम उसके थ्रू डिसीजन मेकिंग करना चाहते हैं। टिंकर कैड में दो Ultrasonic Sensor हैं, एक तीन पिन का, एक चार पिन का। मेरे पास चार पिन का Ultrasonic Sensor है H C S R zero four, तो मैं इसको यूज़ कर रहा हूँ। तो हम यहाँ पर हम वी सी सी और ग्राउंड को आर्डुइनो से कनेक्ट कर रहे हैं और फिर मैं ट्रिगर पिन को पिन नंबर ट्वेल्व पे दे रहा हूँ और एको पिन को पिन नंबर टेन पे दे रहा हूँ। तो उसके बाद मैं कोड में जाके यहाँ क्या कह रहा हूँ कि जो डिसीजन मेकिंग है वो इस बात पे बेस्ड होगी कि अगर Ultrasonic Sensor कोई ऑब्स्टिकल नहीं डिटेक्ट करेगा तो दोनों मोटर्स फॉरवर्ड चलती रहेंगी और अगर कोई ऑब्स्टिकल सामने आएगा तो दोनों मोटर्स एक सेकंड के लिए रिवर्स करेंगी, फिर गाड़ी थोड़ी सी लेफ़्ट मुड़ेगी और फिर ऑब्स्टिकल जो है वो हमारी रेंज के बाहर हो जाएगा, तो हमारी गाड़ी फिर से फॉरवर्ड चलनी शुरू हो जाएगी। तो Ultrasonic Sensor चलाने के लिए हमारे को सबसे पहले एक हम वेरिएबल क्रिएट कर रहे हैं कॉल्ड डिस्टेंस, जिसमें हम जो भी Ultrasonic Sensor वैल्यू जनरेट करेगा उसको स्टोर करेंगे। उसके बाद हम इनपुट में जाके यहाँ से ये जो कमांड है read ultrasonic sensor on trigger, तो हमारी ट्रिगर पिन जो है वो है ट्वेल्व, तो मैं कह रहा हूँ ऑन पिन नंबर ट्वेल्व। और अगर आपके पास थ्री पिन का Ultrasonic Sensor है तो echo pin same as trigger pin रहेगी, पर अगर जैसे हमारे पास यहाँ चार पिन का है और हमने एको पिन जो है वो टेन पे लगाई है, तो मैं यहाँ फिर कह रहा हूँ कि echo pin which is on pin number ten. तो ये हमारा read ultrasonic sensor on trigger twelve and ten and read the distance in, यहाँ पे यूनिट्स में कह रहा हूँ सेंटीमीटर्स। और फिर हम वेरिएबल्स में जाके हम कह रहे हैं कि set this variable called distance to whatever is this reading coming from the ultrasonic sensor. उसके बाद हमारे को इस रीडिंग के हिसाब से डिसीजन मेकिंग करनी है कि अगर डिस्टेंस फाइव सेंटीमीटर से ज़्यादा है तो फॉरवर्ड चलते रहो, अगर कम है तो जो भी रिवर्स करो, लेफ्ट और राइट मोड़ो। तो मैं कंट्रोल में जाके यहाँ पर एक इफ देन एल्स का कंडीशनल स्टेटमेंट ला रहा हूँ और मैथ में जाके एक बूलियन ऑपरेटर ला रहा हूँ।
और यहाँ हम कह रहे हैं कि अगर ये डिस्टेंस नाम के वेरिएबल की वैल्यू लेस देन फाइव है तो क्या करना, और अगर ग्रेटर देन फाइव है तो ये एल्स की कमांड जो है वो लग जाएगी। तो हम पहले एल्स की कमांड देख लेते हैं, क्योंकि हम कह रहे हैं कि अगर distance is greater than five तो सीधे चलते रहना। तो मैं यहाँ पर जो हमारे पास ये एक कमांड है ये यहाँ पूरी की पूरी डाल रहा हूँ और यहाँ से वेट को हटा रहा हूँ, क्योंकि वेट जो है हमें नहीं चाहिए। हम तो कह रहे हैं कि अगर डिस्टेंस सामने कोई ऑब्स्टिकल नहीं है तो कॉन्स्टेंटली फॉरवर्ड चलते रहना। फिर हम कह रहे हैं कि पर अगर डिस्टेंस जो है वो लेस देन फाइव है, यानी कोई ऑब्स्टिकल है सामने जो कि लेस देन फाइव सेंटीमीटर दूर है, तो हम चाहते हैं कि हमारी जो आ, हमारी गाड़ी है वो रिवर्स कर जाए। तो मैं यहाँ से ये रिवर्स की कमांड्स ला रहा हूँ, और अगर बाद में हम जब एक्सपेरिमेंट करेंगे और देखेंगे कि ये उल्टा है तो हम इन, इस इन कमांड्स को उल्टा कर देंगे कि maybe this is all forward, this is all reverse, तो वो हम बाद में टेस्टिंग में देख लेंगे। तो वन सेकेंड के लिए रिवर्स करो और उसके बाद हम चाहते हैं कि वो थोड़ा सा लेफ़्ट या राइट भी मुड़े। तो इसके लिए मैं ये सेट ऑफ कमांड्स को डुप्लीकेट करके इस वेट के नीचे डाल रहा हूँ। और जैसा मैंने समझाया था, लेफ़्ट या राइट मोड़ना बहुत आसान है। किसी भी एक मोटर को रोक देंगे और दूसरी मोटर को चलने देंगे। तो मैं एक मोटर को दोनों को लो कर रहा हूँ तो ये नहीं चलेगी, दूसरी मोटर चलेगी। और यहाँ पर भी हम कह रहे हैं दूसरी मोटर को भी अराउंड वन सेकेंड चलाना। एंड अगेन हम इन वैल्यूज़ को बाद में एक्सपेरिमेंट करके ट्वीक कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारे को हमारी गाड़ी में जो हमने ये Ultrasonic Sensor में पहले जंपर केबल्स लगाए थे, इनको कनेक्ट करना है जैसा कि हमने कोड में लिखा है। तो मैं इसको आर्डुइनो में ट्रांसफ़र कर रहा हूँ। तो जैसा हमें दिख रहा है कि अभी हमारी जो गाड़ी है वो एक दोनों व्हील्स एक डायरेक्शन में जा रहे हैं, और अगर सामने कोई ऑब्स्टिकल आता है तो गाड़ी हमारी थोड़ी सी रिवर्स होके एक तरफ मुड़ती है और फिर सीधी चलनी शुरू हो जाती है। पर अभी हमारे पास इसमें दो इश्यूज़ हैं कि हमारी गाड़ी फॉरवर्ड के बदले रिवर्स जा रही है और जब ऑब्स्टिकल सामने आ रहा है तो वो फॉरवर्ड जा रही है, तो हमें ये पोलैरिटी फ्लिप करनी पड़ेगी। और दूसरी बात यह है कि हमारी गाड़ी की स्पीड काफ़ी है, तो अगर हम चाहते हैं कि इतनी फास्ट हमारी गाड़ी ना चले, थोड़ी स्लो चले, तो हम इसको भी प्रोग्रामिंग के थ्रू ठीक कर सकते हैं।
तो पहले हम फॉरवर्ड रिवर्स की जो प्रॉब्लम है इसको ठीक कर लेते हैं। तो हम यहाँ पर जो ये ब्लॉक्स हैं ये इसेंशली हमारे को उल्टा यहाँ करना है, क्योंकि ये आ, इस इस पिन को अगर हम लो कर देंगे, इसको हाई और इसको लो, हम बेसिकली पोलैरिटी रिवर्स कर रहे हैं। तो अब ये फॉरवर्ड का मोशन ठीक हो जाएगा, पर फिर जो ये रिवर्स है इसको भी हमें उल्टा करना पड़ेगा। तो हम इसकी भी पोलैरिटी रिवर्स कर रहे हैं, जो लो है उसको हाई और जो हाई है उसको लो। तो इस तरीके से जो हमारी फॉरवर्ड रिवर्स की प्रॉब्लम थी वो तो यहाँ से ठीक हो जाती है। दूसरी बात यह है कि हमारी जो स्पीड है वो बहुत तेज़ है। हम चाहते हैं, अगर हम चाहते हैं कि गाड़ी हमारी थोड़ी कम स्पीड पर चले तो फिर वो हम कैसे कर सकते हैं। एक तरीका तो यह है कि हम पोटेंशियोमीटर्स लगा दें। तो हम पोटेंशियोमीटर्स यानी वेरिएबल रजिस्टर्स के हिसाब से मोटर को कितनी वोल्टेज सप्लाई हो रही है उसको कंट्रोल कर लें। पर एक जो इंटरेस्टिंग बात है वो ये है कि आर्डुइनो की जो डिजिटल पिन्स हैं उनमें से कुछ पिन्स जो हैं वो पी डब्ल्यू एम कहलाती हैं, पल्स विड्थ मॉड्यूलेशन, जिन पिन्स में टिल्डा बना है, यानी कि pin number three, five, six, nine, ten and eleven. तो ये P W M pins essentially क्या हैं कि जो हमारे को डिजिटल सिग्नल मिल रहा है, हमारे को इन डिजिटल पिन्स में दो ही स्टेट्स मिलती हैं, हाई या लो। तो हम या तो पिन को ऑन रख सकते हैं या ऑफ रख सकते हैं, और पिन को हाई और लो रख के हम केवल फुल वोल्टेज सप्लाई करते हैं या ज़ीरो वोल्टेज सप्लाई करते हैं। तो हमारे पास वोल्टेज कम करने का कोई तरीका नहीं है। बट पी डब्ल्यू एम पिन्स की खास बात क्या है कि वो जो डिजिटल सिग्नल है उनको एनालॉग सिग्नल में कन्वर्ट कर देती हैं। एग्जैक्टली पी डब्ल्यू एम कैसे काम करता है ये मैं किसी और वीडियो में समझाऊंगा। अभी हम केवल इतना कर रहे हैं कि हम जो हमारी मोटर है उस उन उस सबको हम टिल्डा वाली पिन से कनेक्ट कर रहे हैं। तो मैं एक मोटर को फाइव से कनेक्ट कर रहा हूँ और फिर इसी मोटर के दूसरे पार्ट को मैं सिक्स से कनेक्ट कर रहा हूँ। तो हमारी जो पहली मोटर है वो अब दोनों फाइव और सिक्स यानी दोनों पी डब्ल्यू एम पिन से अटैच हो गई हैं। तो जो एको और ट्रिगर पिन है इनको भी मैं बदल रहा हूँ, मैं इनको इलेवन और ट्वेल्व में ले जा रहा हूँ। और फिर मैं जो हमारी दूसरी मोटर है उसके दोनों वायर्स जो हैं इनको भी टिल्डा वाली पिन से कनेक्ट कर रहा हूँ, यानी कि नाइन और टेन पिन से अटैच कर रहा हूँ। तो अब हमारी एक मोटर फाइव और सिक्स पर है, दूसरी मोटर नाइन और टेन पर है। तो हम वापस कोड में जा रहे हैं और अब पी डब्ल्यू एम पिन्स का फ़र्क क्या है कि अगर मैं आउटपुट में जाता हूँ तो instead of setting a pin to high या लो, मैं यहाँ से सेट पिन की ये दूसरी कमांड ला रहा हूँ और यहाँ पर हम कोई वैल्यू डाल सकते हैं और जो हम नंबर डालेंगे वो नंबर वोल्टेज डिटरमिन करेगा। तो अगर हम यहाँ 255 कह देते हैं तो 255 is equal to high, और अगर हम ज़ीरो कर देते हैं तो ज़ीरो is equal to low. तो ये जो रेंज है वोल्टेज की वो ज़ीरो टू टू फिफ्टी फाइव है। तो अगर मैं यहाँ पे वैल्यू ऑफ 127 डाल देता हूँ somewhere in the middle between zero and two fifty five, तो हमारी जो मोटर की स्पीड है वो 50% हो जाएगी। और अगर मैं यहाँ 150 डाल देता हूँ तो थोड़ी हाफ से थोड़ी सी ज़्यादा स्पीड हो जाएगी। तो मैं यहाँ पर इसको 150 कर रहा हूँ और यहाँ पे मैं कह रहा हूँ पिन नंबर सिक्स जो है उसको 150 कर देना। तो इस तरीके से ये वैल्यू बदलकर हम जो इवन डिजिटल पिन से जो हम आउटपुट सिग्नल ले रहे हैं वो हम एनालॉग सिग्नल ले सकते हैं। तो अब मैं इन सबको एनालॉग बना रहा हूँ। तो इसेंशली हमने हाई लो को अब हमने पी डब्ल्यू एम पिन्स से अटैच कर दिया है और इनकी वैल्यूज़ जो हैं इसमें हम कितनी वोल्टेज इन पिन से ड्रॉ करेंगे वो ये ज़ीरो टू टू फिफ्टी फाइव की रेंज लेते हुए हमने अराउंड हंड्रेड एंड फिफ्टी कर दिया है। अब हम एक फ़ाइनल चीज़ बदलते हैं क्योंकि हमने अपने Ultrasonic Sound Sensor को बदल दिया है, तो अब हमारी ट्रिगर पिन जो है वो थर्टीन हो गई है। तो हम यहाँ कह रहे हैं पिन नंबर थर्टीन और हम कह रहे हैं एको पिन जो है वो हमारी पिन नंबर ट्वेल्व है। तो यहाँ पिन नंबर ट्वेल्व और अब हमारा ये प्रोग्राम जो है इससे हम, हमने पोलैरिटी भी ठीक कर दी है और हमारे को स्पीड पे भी कंट्रोल मिल गया, मिल गया है। अगर हमें लगेगा गाड़ी बहुत स्लो चल रही है तो हम ये हम 150 के बदले 175 या 200 कर सकते हैं, या हमें लगेगा बहुत तेज़ चल रही है अभी भी तो हम इसकी वैल्यू हम मे बी 100 के आसपास कर सकते हैं। तो हम इन नंबर्स को चेंज करते हुए बिटवीन ज़ीरो एंड 255 की रेंज रखते हुए अपनी मोटर की स्पीड भी कंट्रोल कर सकते हैं बिना कोई पोटेंशियोमीटर या वेरिएबल रजिस्टर लगाए, सिंपली थ्रू कोड। और मुझे ये जो हमने बदली हैं पिन्स पी डब्ल्यू एम में और जो Ultrasonic Sensor बदला है ये हमें अपनी गाड़ी में भी बदलना पड़ेगा। तो गाड़ी में बदल के फिर हम इसको टेस्ट करते हैं। ये हमारी जो sort of autonomous Obstacle-Avoiding Vehicle है ये ठीक काम कर रही है। इसमें हम लेफ़्ट और राइट में और एडिशनल Ultrasonic Sensors ऐड करके इसको और ज़्यादा इफ़ेक्टिव बना सकते हैं ऑब्स्टिकल अवॉइडिंग में। तो आई होप आपको ये प्रोजेक्ट पसंद आया और आप इसको बनाना ट्राई करोगे।